2024 लोकसभा चुनाव में बीजेपी को केंद्र से उखाड़ फेंकने के लिए बिहार के सीएम nitish kumar ने राजधानी पटना में विपक्षी दलों के साथ बैठक की। इस बैठक में Telangana की सत्ताधारी पार्टी बीआरएस को भी न्योता दिया गया, लेकिन बीआरएस चीफ ने विपक्ष की बैठक में आने से साफ इनकार कर दिया। इसके बाद केसीआर ने Telangana छोड़ Maharashtra में एंट्री की तो Maharashtra में एमवीए नेता नाराज हो गए और केसीआर पर एमवीए को तोड़ने का आरोप लगाया। क्या है पूरी खबर, देखिए इस रिपोर्ट में। 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर Telangana के CM K Chandrashekhar Rao अलग ही फॉर्मूले के तहत काम कर रहे हैं। सीएम केसीआर Telangana के बजाय Maharashtra पर फोकस करते हुए दिखाई दे रहे हैं। शायद यही वजह है कि राव 400 गाड़ियों के काफिले के साथ कल से Maharashtra में डेरा डाले हैं। केसीआर का Maharashtra प्लान देखकर महाविकास अघाड़ी यानी कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना उद्धव गुट का गठबंधन नाराज दिखाई दे रहा है। दरअसल एमवीए की पार्टियों को वोट देते रहे किसान और दलितों को केंद्र में रखकर केसीआर मराठवाड़ा और विदर्भ में अपनी पार्टी का जनाधार बढ़ा रहे हैं। जिसके बाद Sanjay Raut ने कहा कि अगर केसीआर इस तरह का ड्रामा करेंगे तो उनके हाथ से Telangana भी चला जाएगा। Telangana छोड़ केसीआर Maharashtra में आए हैं और उधर उन्हीं की पार्टी के कई बड़े नेताओं ने कांग्रेस का दामन थाम लिया है। ये कांग्रेस और केसीआर के बीच की लड़ाई है और Maharashtra में एमवीए काफी मजबूत है। Sanjay Raut इतने पर ही नहीं रुके, उन्होंने दो टूक में कह दिया कि केसीआर Telangana की राजनीति का बदला Maharashtra में लेने के लिए आ रहे हैं। इसके पीछे बीजेपी का हाथ है। केसीआर लड़ने वाले नेता हैं, वो बीजेपी के सामने सरेंडर क्यों हो रहे हैं? गौरतलब है कि भारत राष्ट्रीय समिति के अध्यक्ष केसीआर भले ही प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हों, लेकिन फिलहाल उनकी नजर पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी बनाने के साथ-साथ Telangana बचाने पर भी है, क्योंकि Telangana में कांग्रेस का जनाधार तेजी से बढ़ रहा है। वहीं बीआरएस के 35 नेता सोमवार को कांग्रेस में शामिल हो गए। इसलिए कांग्रेस को घेरने के लिए अब Telangana के सीएम केसीआर ने Maharashtra प्लान बनाया है। db live ki report.